चौधरी हर्मोहन सिंग यादव को शद्धांचली देने कानपुर जा रहे हैं पीम नरेंद्र मोदी पीम के दोरे से पहले राचनितिक क्यास बाजियां शुरू हो चुकी हैं आखिर समाच पादी नेता चौधरी हर्मोहन सिंग यादव बीजेपी के लिए अचानक से इतने महत्वपोन क्यों हो गए कौन थे चौधरी हर्मोहन सिंग यादव उत्तर प्रदेश की राचनिती में उनका कद क्या था ऐसा क्यों कहा जा रहा है कि समाच पादी पार्टी के कोवर फोट को खिसकाने का प्लैन दिल्ली में बन चुका है 25 जुलाई को पीम नरेंद्र मोधी कानपुर दौरे पर रहेंगे जाहिर सी बात है पीम रहेंगे तो सीम योगी आदित तनाथ भी वहां मौजूत रहेंगे कयास लगाय जा रहे हैं कि सरकारी कारिक्रमों के साथ साथ पीम मोधी चौधरी हर्मोहन सिंग को शधांचनी देने भी जाएंगे चौधरी हर्मोहन सिंग यादव यादवों के बड़े नेता थे कानपुर और उसके आसपास के जिलों में उनकी अच्छी खासी पैट थी हर्मोहन सिंग ने गाउं से संसत्तक की राचनीती की 1952 में वो पहली बार कानपुर के गुजैनी गाउं के प्रधान चुने गए हर्मोहन चौधरी की विधाई और संसदिय राचनीती राचनीतिक सक्रियता के चलते हर्मोहन सिंग यादव मुलायम सिंग यादव के संपर्ख में आये 16 माई 1970 को हर्मोहन सिंग यादव फरुखाबाद कानपुर विधान परिशद सीट से चुनाव जीत कर लखनव पहुचे उसके बाद 1990 तक वो विधान परिशद में बने रहे 1991 में चौधरी हर्मोहन सिंग नॉमिनेट मेंबर के तौर पर राजसभा पहुचे हर्मोहन चौधरी दो बार राजसभा सांसत रहे हैं विधाई और संसदिय राजचनीती के साथ साथ हर्मोहन चौधरी यादवों के नेटा के तौर पर उभरे उस दौर में उत्तरप्रदेश में यूपी में यादवों के सबसे बड़े नेता मुलायम सिंग यादव हुआ करते थे लेकिन क्षेत्री इस तरफ बन चौधरी हर्मोहन सिंग यादव को मुलायम सिंग का प्रतिनिधी माना जाता था 1993 में अखिल भार्तिय यादव महसभा ने चौधरी हर्मोहन सिंग को अध्यक्ष चुना उसके बाद तीन बार यादव महसभा के वो अध्यक्ष रहे चौधरी हर्मोहन की विरासत चौधरी हर्मोहन सिंग समाच बादी नेता थे कानपुर और उसके आसपास के जिलों में उनकी अच्छी पैट थी बुलायम सिंग यादफ से उनके संबंध काफी अच्छे थे हर मोहन के बाद उनके पुत्र सुखराम यादफ को विरासत में राच तीती मिली जौतरी हर मोहन के नाम पर सुखराम को दो बार विधान परिशत और एक बार राज्यसभा सांसद रहने का मौका मिला 2004 से लेकर 2010 तक सुखराम यादव UP विधान परिशत के अध्यक्ष रहे 2016 से लेकर जुलाई 2022 तक समाजवादी पार्टी से राज्यसभा सांसद भी रहे हर्मोहन चौधरी के जरिये BJP का मकसद यादव वोट बैंक को खिसकाना है हर्मोहन के बेटे सुखराम यादव करुझान BJP की ओर है वो PM मोधी और CM योगी आधितनाद से मुलाकात भी कर चुके हैं हाला कि सुखराम यादव का कोई जनाधार नहीं है यादव वोट में उनकी वैसी ही पैट नहीं है जैसी उनके पिता हर्मोहन चौधरी की थी क्योंकि मुलायम सिंग के सबसे प्रमुक सयोगियों में हर्मोहन चौधरी का परिवार है ऐसे में अगर सुखराम यादव पार्टी बदलते हैं हर्मोहन परिवार के बाकी सदस्य भी बीजेपी में जा सकते हैं ग्राम पंचायत से ब्लॉक और जिला पंचायत तक हर्मोहन चौधरी का परिवार और रिष्तिदार पहले हुए हैं अगर ये लोग एक साथ बीजेपी में गए तो बड़ा सियासी संदेश जाएगा कि अखिलेश यादफ अलग थलग पड़ गए हैं